एक मूर्थी पर गोलियां चलाई और मिठाईयां बाटी और नाथुराम गोडसे की मूर्थी पर मालियार पढ़ किया भारती जनता पार्टी का शासन है ऐसा क्यों है कि पिछले साड़े चार पाँच सालों में लगातार ये खबरें आती रहे हैं कि कहीं गोडसे के नाम पर म ये जो मुह में राम और दिलो दिमाग में नाथुराम वाली जो विचारधारा है ये उनी की सरकारे हैं केंद्र में हो या उत्तरप्रदेश राज्य में हो ये भले कुछ भी महत्मा गांधी के नाम पर बोलते रहें इनकी कतनी और करनी में सदैव अंतर रहा है नाथुराम गोडसे के एक वक्त में RSS से क्या संबन थे ये प्रशन कई बार उठे हैं और राश्ट्री स्वयम सेवक संग में में मेंबर्शिप रेजिस्टर होता ही न नहीं है तो ये जो convenience है इनका deniability जिसको English में कहते हैं कि अगर कोई गलत काम करता हुआ पकड़ा जाते हुए हमारा तो इससे मतलब भी नहीं था तो ये पूरी विचारधारा एक shadow विचारधारा है ये परचाएं के पीछे रहने वाली विचारधारा है खुले में सामने आक हिम्मत इनकी नहीं हो पाती क्योंकि ये जानते हैं कि ये देश ऐसी विचारधारा को कुबूल नहीं करेगा कॉंग्रेस पार्टी तीस जन्वरी को जो उत्तर प्रदेश में हुआ उसकी भर्थ्सना करती है और कल यानि की चार फर्वरी को पूरे देश में कॉंग्रेस पार्टी हर राज्य में सुबह दस बजे बहुत बहुत अच्छी तरह से बड़ी मजबूती से अपनी इस भर्थ्सना को सड़क पर आकर प्रदर्शन करकर इस सरकार को उससे अवगत कराएगी कि कितनी गलत बात इनकी नाकों के नीचे हुई है और इन्होंने होने दी है हम तो यही मानते हैं कि यह इनकी मौन स्विकृती है आज तक ऐसा नहीं होता है इनी इसी सरकार के शासन में ऐसा क्यों हो रहा है यह प्रशन वाजिब है और इसका उत्तर हम और आप सब जानते हैं यह ऐसी विचारधारा है जो चोर को कहेगी भाग जा और महाजन को कहेगी जाग जा यह वैसी सरकार है यह खुद ही करवाते हैं हमारा इन पर आरोप है सदैव इनकी जो साहनुभूती थी वो गोडसे और उस विचारधारा के साथ थी इसलिए मैं आपको यह सूचित करने के लिए आया हूँ कि कल अकिलभारती कॉंग्रेस कमिटी पूरे देश में प्रदर्शन और धरना करेगी सुबह 10 बजे पूरे सारे राजियों में कोई प्रशन हो आपके तो बताईगे जहां भी आपको सारी कल जब आप आएंगे पहले ही बता दें तो आप आएंगे नहीं जब आप आएंगे तो आपको सारी सुचनाय भी मिलेंगी, पिक्चर भी मिलेंगी, फोटोस भी मिलेंगी, वीडियो भी मिलेंगी, वीडियो भी मिले directed to hold demonstrations tomorrow across the country at the state headquarters. वहाँ चले भी जाते तो क्या कर लेते आये थी ना राजिस्थान चाहते हैं अपने एक्सपेरिमेंट की वो सफल नहीं हो पा रही काल प्रधान मंत्री जी भी गए चौदा मिनिट में अपना भाषन खतम करके आ गए 15 मिनिट नहीं बोल पाए उनकी हंगामा हो रहा था उनके खिलाफ भी नारेबाजी हो रही थी तो ये जाए न जाए भाषन दे न दे फोन पर दे वाटसैप पर दे उससे फरक क्या पढ़ता है जनता जो प्रशन पूछती ह है उसका उत्तर न अजै सिंग बिष्ट दे पाएंगे न नरेंदर मोदी जी दे पाते हैं न अमिट शाह जी दे पाते हैं तो यह अपनी जो इनको राग अलापनी है अलापते रहें जहां बैठकर अलाप रहें उसका कोई प्रभाव अब जनता पर नहीं पड़ रहा है हमने प्रतिक्षा की कि शायद सरकार की तरफ से कोई कारवाई होगी शायद कोई निंदा होगी शायद कोई ऐसा एक्षन दिखेगा क्योंकि हम गैर जमेदार रादनितिक दल की तरह हैं तो नहीं कि जहां-वहां कुछ हुआ और हमने यहां प्रदर्शन कर दिया समय दिया हमने हमने सोचा कि समविधान के दैरे में चलने वाली सरकार है शायद नींद खुलेगी इनकी लेकिन इनकी नींद नहीं खुल रहे है किसकी सरकार है उक्तरप्रदेश में? कौन सी विचार्धारा है जिस नहीं एक पैर सुप है ? पिछले चार साल में हम बार बार सुनते हैं कि कहीं उनकी नाथुराम गोडसे की प्रतिमा लगा दी है, कहीं मंदिर बन गया है उनके नाम पर लेकिन ये हो ना कि महत्मा गांधी की तस्वीर पर आप गोलियां चला रहे हो और नाथुराम गोड़से का सम्मान कर रहे हो केंद्र में आपकी सरकार आपको याद होगा जब उत्तरप्रदेश में चुनाव से पहले समाजवादी पार्टी की सरकार थी दंगा हुआ था या दादरी का कांट हुआ था तो जट से राजनाथ सिंग्टी और यह लोग कह दें तो भई वहार कानून व्यवस्ता राज्य सरकार जाने हम से क्यों पूछ रहे हो तो अब हम इनसे इसलिए पूछ रहे हैं कि अब राज्य में किसकी सरकार है अभी आप जवाब नहीं देंगे तो आखिर कब जवाब देंगे You were asking something ma'am This is a desperate government and it has been desperate right from the first day desperate for what They said कि ये बदलाव लाएंगे ये तो बदला लेने आए कम cáंब रुड्राफे चाजरी लग्जर्सि कि आजनाष अर्सके जार्सकेस प्टियूर्स कि अजना अरी ख।ब्राफ टवज स्व्यूर्स्टीख के समना चार्सकेस् आज BuzzNeal CBA K 1 दिस्जरिए ? let the law ministry do what they have to do do we trust their method of investigation do we trust the way they have tried to direct and dictate investigations we all know what they are trying to make fugitives take some names forcing them to take some names so how can we trust anything done by a government which is sitting in the departure lounge are you up श्यक्षा के पुदी भूदी पुर्णी में इनका हिंदी में जवाब देदू फिर आपका सिदात इस सरकार के पहत आने वाली किसी भी एजनसी किसी भी विभाग पर अब जनता का भरोसा उठ चुका है ये बोलते थे कि हम बदलाव लाने वाले हैं और ये सिर्फ बदला लेने वाले लोग निकलें इनकी नियत पर अब किसी को भरोसा नहीं रहा किस तरह कि जहांच ये करते हैं उस पर भरोसा नहीं रहा लोगों को पकड़ कर लाते हैं उन पर दबाव डालते हैं कि भई अपने राधनितीक परति दुंद्दियों का नाम लेकर बोलते हैं कि उनका नाम ले लो तो ऐसी बातें रोज निकल कर आ रहे हैं CBI में क्या हालत कर दी इन लोगों ने अब CBI पर किसको भरोसा रहा है ED पर किसको भरोसा रहा ऐसे ऐसे अफसर ये लोग उठा उठा कर गुजराच से ले आएंगे जहां जहां इनके पुराने रिष्टे और अफसरों से उनको लाकर बैठा देते हैं फिर उनसे गलत काम करवाते हैं ऐसे लोगों पर क्या भरोसा करो गया तो अब जो सरकार डिपार्चर लाउंज में बैठी है उसकी द्वारा किया गया कोई भी कार रहा इस तरहें का बदला लेने की कारे हो या कोई और कारे हो उस पर लोगों को भरोसा नहीं रहा सिधार्थ आपने जो प्रशन पूछा यही बात क्यों भूल जाते हैं अमिच्छा कि सरकार इनकी है उत्तरप्रदेश में भी इनकी सरकार है केंदर में भी इनकी सरकार है, कोट में विपक्ष कोई पार्टी नहीं है, कोट में ये भी पार्टी नहीं है, ये हम से क्यों पूछ रहे हैं, अरे जवाब आपका देना बनता है क्योंकि आपने मैनिफेस्टों में लिखा है, आपने लोगों को मूर्ख बनाया है राम मंदिर कि मैं प्राइवेट मेंबर बिल लाऊंगा अरे आप सरकारी सांसद हैं सरकारी बिल लाईए ये प्राइवेट बिल का क्या शिगूफा छोड़ा अब वो भी चुपो गए जब हमने उनसे पूछा कि आपको क्या सरकारी बिल लाने की अनुमती नहीं मिल रही भारती जनता पार्टी सरकार से हमसे क्यों प्राइवेट मेंबर बिल का सपोर्ट करो गया नहीं तो चुपो गया अब अमिज शाह जी भी हमसे पूछ रहे अरे सत्ता में आप 282 सीटें आपकी 21 राजियों में आपकी सरकार यूपी की मुनिसिपैलिटीज में आप यूपी की सत्ता आपके हाथ में फिर भी आप हमसे पूछेंगे कितना मुर्ख बनाओगे आप जनता को राम मंदिर का मामला हो विकास का मामला हो जो आप इनसे प्रशन पुछो कहेंगे विपक्ष अरे हम तो विपक्ष में हैं अब आपका फर्श बनता है कि आप जवाब दीजे और स्पष्ट उत्तर दीजे भगवान राम के अनुवाईयों को भी स्पष्ट उत्तर दीजे और जो आप से विकास की उम्मीद लगाए बैठे थे उनको भी स्पष्ट उत्तर दीजे इनिफिंग एल्स अब लगवाईयों को जीते हैं यह जो नीता ऐसे जाकर कहते हैं कि मैंने आज शिलानियास किया उत्गाटन भी मैं जाकर करूँगा बहुत एहनकारी होते हैं चले थे जवहार लाल बनने बन गए मुंगेरी लाल अरे जनता के सामने तो जाईए पहले इलेक्षन तो हो जाने दीजिए जनता निर्णे लेगी कि आप किस चीज का उधगाटन करेंगे या नहीं करेंगे कश्मीरी पंडित इनको चुनाव से पहले क्यों याद आते हैं आप इतिहास देखिए 1990 में जब कश्मीरी पंडितों का पलायन हुआ वो किसकी सरकार थी वो विश्वनात प्रताप सिंग की सरकार थी जिसका समर्थन भारती जनता पार्टी ने दिया हुआ था क्या भारती जनता पार्टी ने उस वक्त कश्मीरी पंडितों के पलायन के मुद्दे पर समर्थन वापस लिया विशुनात पताप सिंग की सरकार से जी नहीं नहीं लिया उनके लिए न तब वो मुद्दा था न आज वो मुद्दा है तब भी उन्होंने समर्थन रत्यातरा के बाद राम मंदिर मुद्दे पर वापस लिया था अगर आपको याद हो तो कश्मीरी पंडितों के लिए UPA1 और UPA2 में जो काम हुआ है उसका एक प्रतिशत भी मोधी सरकार केंदर में भी मोधी सरकार राज्य में भी थी तीन साड़े तीन साल तो वहां भी थी उसका एक प्रतिशत काम अगर इनों ने किया हो तो आप मुझे बता दिजीगा कश्मीरी पंडितों को मोधी सरकार पर लेश मात्र भी वरुसा नहीं है तो आज ही जो कह रहे हैं अब भी विपक्ष में बैठ कर भाशन देने की प्रैक्टिस कर ले और इनकी बातों में अब कोई दम किसी को नजर आता नहीं है बहुत दुखत हाथसा था रेल सुरक्षा एक बहुत बड़ा मुद्दा है एहम मुद्दा है जिसकी और सरकार का ध्यान इस सरकार का ध्यान बिलकुल जाते वे नहीं दिख रहा यह जो बुलेट ट्रेन की बातें करते हैं कम से कम जो हमारी रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर आज की तारीक में जो है उसी को सिदर्ड कर दें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा प्यूश गोएल जी बड़ी उची उची बातें कर रहे थे संसत में बैठकर रेलवे सुरक्षा पर कि यह रेकॉर्ड तोड़ दिया हमने अन्मैंड क्रॉसिंग्स खतम कर दी यह कर दिया वो कर दिया बड़ी हैरत की बात है कि इतने हाथ से इस सरकार के शासनकाल में हुए हैं उस पर कोई इनके पास उत्तर नहीं है सिर्फ और सिर्फ जुम्लों की सरकार है अरुण जेटली क्या उस हाई पावर कमिटी के सदस्य है नहीं है वो बाहरी वेक्ति है इस हाई पावर कमिटी उनको कहने का अधिकार क्या है यह मुझे नहीं समझ में आता बनिस्पत उसके आप तुलना करिये तो खड़गे जी तो हाई पावर कमिटी के सदस्य है उनका अधिकार भी है उनका करतवी भी है कि वो अपना डिसेंट नोट लिखें अगर उनको लिखना है उनके पास कारण थे वो उन्होंने कारण उस डिसेंट नोट में लिखे ये तू कौन में खाम खा अरे आप बाहर बैठे हैं ना आपको सरकार पूछ रही है बजट बनाते वक्त आपने तो कुछ और कहा निकल कुछ और रहा है बजट में आप बाकी सारे कामों में टांग अड़ा रहे हैं क्यों भाई जब आप उस हई पावर कमिटी के सदस से ही नहीं है तो आपका बोलने का अधिकार भी नहीं है आप चुप बैठें यह बड़ी बिमारी है हमारी भारती जनता पार्टी के नेताओं में हर जगे बोलने की जहां नहीं बोलना चाहिए, वहां बोलते हैं, जहां बोलना चाहिए, जहां लोग उत्तर सुनना चाहते हैं, वहां बोलते हैं नहीं थैंक यू सर्वरिय कि अप्रस्काइपोड कम्रा हैं, जहां बोलते हैं, जहां बोलते हैं, जहां और। केकले में थेकल साथ क्रोड़करी, क्या निहल Ciास , आजो की आजुन है क्रेशने कैसे आम में यह सिद्धा , हम थे शेटी, आम यह सहे बाजिया के बाजन से ह rates कहले आ में। एकर है आधा साथ करना के एक घाल में तुसका को सा खाणा सीपानिंदोटी झाल झाल झाल